स्वागत है दोस्तों Sunday Nivesh के एक और फ्रेश एपिसोड में। जैसे कि आप सभी जानते हो इमर्जिंग कंपनी के अपडेट्स पीरियोडिकली मैं आपके साथ एक्सचेंज करता रहता हूं। और आज की इस इन्फॉर्मेटिव वीडियो में हम बात करेंगे स्टैंडर्ड कैपिटल मार्केट्स लिमिटेड की, जिसका बीएसई स्क्रिप कोड है five double one seven double zero. इस कंपनी के स्टॉक का प्राइस एक रुपये ग्यारह पैसे के आसपास ट्रेड होते हुए दिख रहा है। हालांकि एक वर्ष के रिटर्न्स इतने अच्छे नहीं रहे, लेकिन जिस हिसाब का रोड मैप जा रहा है कंपनी के बिजनेस की डायरेक्शन को लेकर, उसमें हम ज़रूर ये मान सकते हैं कि काफ़ी प्रॉमिसिंग फ्यूचर लग रहा है कंपनी के बिजनेस पर्सपेक्टिव से। की स्टेटिस्टिक्स की बात करें तो यहाँ पर 192 करोड़ का मार्केट कैप है, स्टॉक का पी अभी भी 20 के नीचे है, तो वैल्यूएशन पर्सपेक्टिव से काफ़ी सस्ता आपको देखने के लिए मिल रहा है। एक रुपए की face value, R O C R O E दोनों ही पॉजिटिव है। 1987 की कंपनी दोस्तों, और एनबीएफसी की एक्टिविटीज करती है कंपनी। अब मैंने रिसेंटली इसके कुछ अपडेट्स आपके साथ एक्सचेंज करे थे, जहां पर जीरो कॉस्ट ईएमआई वाला इन्होंने फीचर लॉन्च किया था, तो उससे भी कंपनी बहुत ही तगड़ी रेवेन्यू बनाती हुई दिख रही है। क्विक मैं आपको उसका बैकग्राउंड भी दे देता हूँ। यहाँ पर आप देख पा रहे हो कंपनी ने 11 अक्टूबर 2024 को ये बताया था कि इन्होंने जीरो कॉस्ट ईएमआई वाली स्कीम को लॉन्च किया, एक इनिशिएटिव है इनका, जहां पर ये डिजिटल क्लासरूम्स को एक कैपेबिलिटी देंगे कि वो जो है इंटरैक्टिव फ्लैट पैनल्स को एक्वायर कर सके जीरो कॉस्ट ईएमआई पर। तो इनके इनिशिएटिव का नाम है चॉक टू क्लिक। अब बेसिकली आपने देखा होगा जो भी ब्लैक बोर्ड्स यूज होते हैं या तो ग्रीन बोर्ड्स जो यूज होते हैं स्कूल्स में, उस पर जो टीचर्स हैं वो चॉक का इस्तेमाल करते हैं। अब वो चॉक के इस्तेमाल से रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा होती है टीचर्स में, स्टूडेंट्स में, और उससे एजुकेशन का जो इंटरैक्टिव सिस्टम है वो इतना ज़्यादा स्ट्रांग नहीं लगता है। आपने काफ़ी यूट्यूब पे वीडियोस देखे होंगे, ट्यूटोरियल्स देखे होंगे, आजकल डिजिटल बोर्ड का ज़माना चल रहा है और उसी चीज़ को अडॉप्ट करना चाहिए सारे के सारे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को। लेकिन कुछ एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को इनिशियली इतना ज़्यादा कैपेक्स यानी कि कैपिटल एक्सपेंडिचर करने की ताकत नहीं होती है, उनके लिए जीरो कॉस्ट ईएमआई जैसी फैसिलिटी स्टैंडर्ड कैपिटल मार्केट ने लॉन्च की। इस इनिशिएटिव के माध्यम से डिजिटल लर्निंग को जो इतना बड़ा ट्रांसफॉर्म करने जा रही है स्टैंडर्ड कैपिटल मार्केट, तो इसके पीछे कुछ बहुत ही तगड़े फंडामेंटल्स भी जुड़े हुए हैं दोस्तों। यहाँ पर कंपनी का मानना है कि 2025 तक ये जो इंडस्ट्री है, एडुटेक मार्केट जो है पूरा, वो 10.4 बिलियन डॉलर तक पहुंच सकता है, यानी कि 39.77% के सीएजीआर की ग्रोथ यहाँ पर देखने के लिए मिल सकती है। और 1.5 मिलियन स्कूल्स अपने 260 मिलियन स्टूडेंट के लिए ये डिजिटल लर्निंग सॉल्यूशंस इंप्लीमेंट कर सकते हैं। यहाँ तक कंपनी ये भी कह रही है कि यहाँ से कंपनी जो है स्टैंडर्ड कैपिटल मार्केट 15 टू 16% एनुअली जो है उतना अर्न कर सकती है। वो भी अगर हम देखें बात को कि बिना एजुकेशन इंस्टीट्यूशन के पॉकेट पे बर्डन डाले हुए तकरीबन कंपनी जो है 100 करोड़ का इस इनिशिएटिव पे खर्चा करेगी और 15-16% का यहाँ पर कंपनी का अर्निंग का भी पोटेंशियल जो है वो अनलॉक होते हुए दिख सकता है। ये सारी प्रॉमिसिंग चीज़ें हैं दोस्तों स्टैंडर्ड कैपिटल मार्केट लिमिटेड की। और यहाँ पर एक और पीडीएफ भी आया हुआ है, मैं आपको उस अपडेट की भी जानकारी दे देता हूँ जो आया है 21 अक्टूबर 2024 को, काफ़ी रिसेंट ही है।
इस नोटिफिकेशन के माध्यम से कंपनी ने बताया कि कंपनी जो है वो फंड रेस करने जा रही है। यहाँ पर कंपनी की एक बोर्ड मीटिंग हो सकती है 24 अक्टूबर 2024 को, जहाँ पर फंड रेजिंग का पूरा जो ये प्रस्ताव है वो बोर्ड के सामने रखा जाएगा और उसी के तहत कंपनी कहीं ना कहीं फंड रेज भी कर सकती है। जब कंपनी फंड रेज करेगी तो उसे कहीं ना कहीं अपने बिजनेस में ही यूटिलाइज करती हुई दिख सकती है, क्योंकि एक एनबीएफसी कंपनी इनके लिए रॉ मटीरियल ही फंड होते हैं। तो फंड रेजिंग के बाद कंपनी के पास और ज़्यादा पोटेंशियल हो जाएगा ऐसे इनिशिएटिव्स को फास्ट ट्रैक पर डालने का। लेकिन कितने फंड्स होते हैं रेस और क्या निकल कर आते हैं फर्दर अपडेट्स, उस सब की जानकारी आपको मिलेगी Sunday Nivesh यूट्यूब चैनल पर, जिसके लिए आप कर दीजिए सब्सक्राइब इस वीडियो को। किसी प्रकार की बाय सेल रिकमेंडेशन ना समझे, किसी भी निवेश का फैसला केवल अपने रजिस्टर्ड इन्वेस्टमेंट एडवाइजर के सलाह से ही लीजिएगा। रखते हैं वीडियो को इतना ही, करते हैं कंक्लूड। जल्द मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ किसी और दूसरे वीडियो में। तब तक अपने हेल्थ और वेल्थ का अच्छे से ख्याल रखिएगा।